देखते हैं आज आपका दिन पैसान के बाद मेश अपने निजी संबन्धों में छोटी छोटी बातों पर हो रहे विवाद के कारण चिंता बढ़ेगी व्यापार में इच्छित लाब होगा पर मेहनत अधिक होगी सदकार्यों में रुची बढ़ेगी व्रिशप आपकी मेहनत ड्रंग लाएगी संदान के विवाह में आ रही अर्चन दूर होगी प्रियजनों का पूर्ण सयोग मिलने से कारिया आसानी से पूरे होगे अलस्य न करें आर्थिक सिती मजबूत होगी मिथोन दिन उप्युक्त है जिन कारियों के लिए आप प्रियास रथे आज संभव है कि वो पूरे हो जाए प्रियजनों से मन मुटाव खत्म होगा व्यवसाइक विरोधी परास्थ होंगे क्रोध एवं उत्तेजना पर संयम रखें कर्क दिन की महत्वता को समझें और मन लगा कर काम करें बात कम और काम जादा करें कारिक्षमता एवं कारिकोशलता में निखार आएगा धन प्राप्ति के योग बन रहे हैं स्वास्टिके प्रती सजग रहें सिंग अपनों का साथ पाकर खुश होंगे व्यापार व्यवसाय सामाने चलेगा कारिस्थल पर असंतोश का वातावरन बनेगा भूमी आवास की समस्याओं का समधान होगा कन्या कारिस्थल पर बुद्धी एवं तर्क से लाब में रहेंगे व्यापार में नई योजनाओं से लाब होना तै है कर्म के प्रती पूर्ण समर्पन व उच्छाह रखें वाक्षाली से लोग प्रभावित होंगे तुला सकारात्मक सोच आगे बढ़ने में मददकार होगी अच्छे विचारों के कारण प्रगती के योग आएंगे कार्य पद्दती में विश्वस्नियता बनाए रखें आज जी विका में नए प्रस्ताव मिलेंगे आर्थिक पक्ष मस्बूत होगा विरिश्चेक कार्यक्षेत्र में वर्चस वो बढ़ेगा मन चाहे काम होने से इश्वर पर आस्था बढ़ेगी धैर्य एवं संयम बनाए रखें आर्थिक चिंता रहेगी वानी पर नियंत्रन रखें यात्रा कश्ट प्रद हो सकती है धनू दिन श्रेष्ट है उत्तम मनोबल से समस्याओं का हल निकलेगा राजकी अक्षेत्र के व्यक्तियों से संबंद बढ़ेंगे जो आपको लाब प्रदान करेंगे मांगलिक आयोजनों की रूप रेखा बनेगी संतान की मदद से कारिय पूरे होंगे मकर कार्य विस्तार के लिए समय उप्युक्त है व्यापार में करमचारियों पर अधिक विश्वास न करें आर्थिक स्थिती मजबूत रहेगी दिखावे एवं आडंबरों से दूर रहें लापरवाही न करें पेट से संबंदित पीड़ा की आशंका है कुम्ब तामपत्य जीवन में क्लेश होगा कार्य विस्तार का निर्णए शांति से विचार करके करना चाहिए व्यापार में नए अनुबंद लापकारी रहेंगे मित्रों की आर्थिक मदद करती होगी मीन कर्ज सम्मनति काम होगे समाज में प्रसिद्धी मिलेगी राजनीती में पद मिलने के कारण सम्मान में बढ़ोतरी होगी प्रिय जनों के स्वास्त्य और सुविधाओं की ओर ध्यान दे